जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं AdhyayaNkendrA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं लुसेंट ऑब्जेक्टिव का बुक, जिसमें हमारा चल रहा है अभी संविधान, और अभी हम पढ़ रहे हैं तैंतीसवां एक्सरसाइज आपात उपबंध। ध्यान से देखिएगा इसको। साथ ही जो भी वीडियो मैं बना दिया हूँ उसका रिवीजन भी करते रहिएगा, ऐसा ना हो कि आगे पढ़ रहे हो पीछे भूलते जा रहे हो। तो रिवीजन के लिए मैंने सबका मास्टर वीडियो बना दिया है, तो आप सर्च करोगे ना मास्टर वीडियो AdhyayaNkendrA मिल जाएगा, यानी तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहाँ मैं भेजते रहता हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न यहाँ, भारतीय संविधान के अंतर्गत कितने प्रकार का आपातकाल होता है? भारतीय संविधान के अंतर्गत कितने प्रकार का आपातकाल है? तीन प्रकार का, तीन प्रकार का। ऑप्शन नंबर सी, भारत का राष्ट्रपति किस प्रकार के आपातकाल की उद्घोषणा कर सकता है? तो जो तीनों आपातकाल है वो राष्ट्रपति ही लगाता है। तो पहला तो है राष्ट्रीय आपातकाल, फिर है वित्तीय आपातकाल और राज्य संवैधानिक असफलता, तो उसमें जो आपातकाल लगाया जाता है वो, तो ये तीनों। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। देखो वीडियो को लास्ट तक देखना, क्योंकि एक दो प्रश्न देख लोगे और सोचोगे आपात उपबंध हमारा कंप्लीट हो गया, तो ऐसा नहीं होता, फिर एग्जाम में दिक्कत हो जाएगी। तो जरूरी नहीं अभी देखो, जब भी देखो पूरा देखो, एक दो बार देखोगे तब आपका मीन्स वो कंठस्थ होता है। नहीं तो देखो एक बार देखोगे कंफ्यूजिंग स्टार्ट होगा, मीन्स आपको लगेगा अच्छा इसका आंसर ये होगा, ऑप्शन में खेलना शुरू कर दोगे। तीन चार बार देखते हो ना, मैं ये नहीं कह रहा कि वीडियो देखो ही, चाहे खुद से पढ़ो या वीडियो देखो, तीन चार बार देखो तभी आपका एक कंसेप्ट क्लियर हो पाता है। चलो तीसरे प्रश्न पे आते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति करता है? अनुच्छेद तीन सौ बावन। राष्ट्रीय आपातकाल जो होगा वो किसके अंतर्गत आ गया? अनुच्छेद तीन सौ बावन, अनुच्छेद तीन सौ बावन। अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा राष्ट्रपति द्वारा की जा चुकी है? तीन बार, तीन बार। राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा किन परिस्थितियों में कर सकता है? तो कई सारे परिस्थितियां, चाहे युद्ध हो जाएगा, सशस्त्र विद्रोह हो जाएगा या बाह्य आक्रमण हो जाएगा, तो इन सब कारणों पे क्या करेगा, राष्ट्रीय आपातकाल राष्ट्रपति लगाएगा। आंसर नंबर डी सही है। बाह्य आक्रमण के आधार पर अब तक कितना बार राष्ट्रीय आपातकाल का उद्घोषणा किया गया है? दो बार, दो बार। ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही है। सातवां प्रश्न है, आंतरिक अशांति के आधार पर अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा किया गया है? एक बार, दो बार बाह्य युद्ध के कारण और एक बार राष्ट्रीय मतलब आंतरिक अशांति के कारण। देश में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा कब की गई थी? छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ। याद रखिएगा छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ, चाइना से युद्ध हुआ था उस टाइम। देश में दूसरी बार राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा कब की गई थी? तीन दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर, एक बार चीन और एक बार पाकिस्तान से युद्ध के टाइम ऐसा हुआ था।
राष्ट्रपति ने तीसरी बार राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा कब की थी? तीसरी बार किया गया 26 जून 1975 में। 1975 याद होगा, इंदिरा गांधी का टाइम था। तीसरी बार राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा राष्ट्रपति ने किस आधार पर किया था? आंतरिक अशांति के आधार पर, आंतरिक अशांति। प्रथम राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा के समय देश के राष्ट्रपति कौन थे? जब प्रथम हुआ था, मीन्स बासठ के आसपास, तब जाकिर हुसैन थे। जाकिर हुसैन ये पहले उपराष्ट्रपति थे, फिर राष्ट्रपति बने, याद रखिएगा इनका नाम। द्वितीय राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा के समय देश के राष्ट्रपति कौन थे? बीबी गिरी, बीबी गिरी, ऑप्शन नंबर सी। 1975 में तीसरा राष्ट्रीय आपातकाल लगा था, उस टाइम में राष्ट्रपति कौन थे? फारूकुद्दीन अली अहमद, फखरुद्दीन अली अली अहमद। 1975 में राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा के संबंध में यहाँ पे कौन सा कथन सही दिया गया है? तो मंत्रिमंडल के अनुमोदन के पूर्व ही प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति ने यह घोषणा करवा लिया था। मीन्स अगर ये जानते होंगे इसका इतिहास, तो इंदिरा गांधी रात में ही राष्ट्रपति से सिग्नेचर करवा ली थी कि कल आपातकाल लगाया जाएगा, और फिर सुबह में इंदिरा गांधी ने टीवी पे घोषणा कर दिया था। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही है। चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 में अनुच्छेद तीन सौ बावन में किस शब्द के आसान मीन्स स्थान पर सशस्त्र विद्रोह का सशस्त्र विद्रोह शब्द का प्रयोग किया गया था? तो वहाँ पर शब्द चेंज कर दिया गया था आंतरिक अशांति की जगह पे। पहले वहाँ पे आंतरिक अशांति था, उसको सशस्त्र विद्रोह शब्द कर दिया गया। तो यह आंसर क्या हो जाएगा? आंतरिक अशांति, ऑप्शन नंबर ए। राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा को संसद के समक्ष किसकी स्वीकृति हेतु रखा जाना आवश्यक होता है? एक माह के अंदर, एक माह के अंदर। राष्ट्रीय आपातकाल की अधिकतम अवधि कितनी हो सकती है? राष्ट्रीय आपातकाल की अधिकतम अवधि कोई सीमा नहीं है, कोई फिक्स उसमें लिखा नहीं गया है। राष्ट्रीय आपात की घोषणा कब कर सकता है? राष्ट्रपति जो है राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा कब करेगा? उन्हें ऐसा करने के लिए केंद्रीय कैबिनेट का लिखित निर्णय पत्र चाहिए। मीन्स अगर कैबिनेट उसको लिख के दे देगा तब वो ऐसा करेगा। राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा का स्वतः प्रभाव होता है, मीन्स कैसा प्रभाव इंप्लीमेंट ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो अनुच्छेद 20 और 21 जो है मूल अधिकार को लेकर उसको छोड़कर सभी मूल अधिकार आपका बंद हो जाएगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये लाइन, फिर से रिपीट कर लो कि हमारा जो आर्टिकल अनुच्छेद 20 और 21 में जो मौलिक अधिकार दिया गया है वो हमारा राष्ट्रीय आपात में भी चालू रहता है, वो बंद नहीं होता, और सारे हमारे मूल अधिकार राष्ट्रीय आपात में बंद हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही है।
राष्ट्रीय आपातकाल में संविधान की संघीय प्रकृति का क्या होता है? राष्ट्रीय आपातकाल में संविधान की संघीय प्रकृति का क्या होता है? वैसी ही बनी रहती है, संघीय प्रकृति में कोई चेंजेज नहीं आता। चौवालीसवें संविधान संशोधन के पश्चात राष्ट्रपति को निम्नलिखित परिस्थितियों में राज्य आपातकाल घोषणा का अधिक घोषणा करने का प्राप्त है। तो युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह की उत्पत्ति या परिस्थिति में वो आपातकाल लगा सकता है। राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है, किस आधार पर वो कर सकता है? तो हथियारबंद विद्रोह के आधार पर, बाहरी आक्रमण और युद्ध के आक्रमण तीनों पे। तो ऊपर वर्णित सभी कारणों के आधार पर, मतलब तीनों सही है, यहाँ पे आंसर डी है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार राष्ट्रीय आपात की घोषणा निम्नलिखित में से किन परिस्थिति में की जा सकती है? तो ये करता है युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह। ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही है। मतलब रिपीटेड प्रश्न अब आ रहा है क्योंकि आपातकाल है, फिर वित्तीय आपातकाल होगा तब चेंज होगा। संसद के दोनों सदनों को कितने दिनों के अंदर युद्ध अथवा बाहरी आक्रमण के कारण उत्पन्न आपातकालीन स्थिति की घोषणा करने की मंजूरी देनी चाहिए? एक महीने में। एक महीने में युद्ध या बाह्य आक्रमण के कारण की गई आपातकाल की घोषणा का संसद द्वारा अनुमोदन होना चाहिए एक महीने में। एक महीने में। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यों में संवैधानिक तंत्र के विफल होने पर राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है? राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत। अभी हम पढ़ रहे थे आपातकाल, तो वो था तीन सौ बावन, ठीक ना। ये अभी क्या है, राष्ट्रपति शासन, ये लगता है तीन सौ छप्पन के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही है। आगे प्रश्न पे आते हैं। अच्छा, मैं ये फोटो जो लेता हूँ ना, स्कैन करता हूँ कैम स्कैनर से, पूछते रहते हो आप लोग बार बार, ये थोड़ा दिमाग लगाओ, ये सब देख लिया करो ना, थोड़ा दिमाग जरूरी नहीं कि पढ़ने पे लगाए तो पढ़ने पे ही लगाओ, कुछ कुछ इधर उधर भी देखो, माइंड को ऐसा ओरिएंटेड रखो। अट्ठाईसवां प्रश्न है, किसी राज्य में राष्ट्र, एक मैंने कमेंट देखा था कल, मतलब हंसी आ जाती है कभी कभी, बायोलॉजी का मास्टर वीडियो लिखा हुआ है, थंबनेल पे भी लिखा हुआ है, नीचे भी लिखा हुआ है, नीचे कमेंट में लिखा गया कि सर ये बायोलॉजी का मास्टर वीडियो है, फिर क्वेश्चन मार्क, मतलब क्या मैं लिखूँ उन पे, तो थोड़ा चलो खैर अभी प्रश्न पे। अट्ठाईसवां है, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन की उद्घोषणा किस व्यक्ति के प्रतिवेदन मिलने पर राष्ट्रपति करता है? राज्यपाल के, राज्य के राज्यपाल का प्रतिवेदन मिलेगा तब राष्ट्रपति लगाएगा। जैसे अभी जम्मू एंड कश्मीर में क्या लगा था, तो राष्ट्रपति शासन लगा हुआ था। राज्य में राष्ट्रपति शासन से तात्पर्य राज्य में किसके शासन से, नाम से के लिए राष्ट्रपति शासन है तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, राज्यपाल का शासन हो जाएगा, क्योंकि जो स्टेट होता है वहाँ पे केंद्र की तरफ से कौन प्रतिनिधि करता है, तो राज्यपाल करता है, तो डायरेक्ट राज्यपाल का शासन हो जाएगा। मतलब ये कह सकते हो कि स्टेट के लिए राष्ट्रपति राज्यपाल ही होता है।
राष्ट्रपति द्वारा राज्यों में राष्ट्रपति शासन उद्घोषणा के कितने दिनों के भीतर संसद की स्वीकृति आवश्यक है? तो यह दो माह के भीतर, दो माह के भीतर। किसी राज्य में सामान्यतः किसके परामर्श से राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है? राष्ट्रपति शासन राज्यपाल के कहने पर लगाया जाएगा। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन की प्रारंभिक अवधि कितनी होनी चाहिए? छः माह। पहली बार जो लगेगा तो वो मैक्सिमम छः महीने तक लगा सकता है, फिर उसको वो बढ़ा घटा सकता है, लेकिन ये छः महीना फिक्स है, लेकिन वो आपातकाल में कोई फिक्स नहीं होता। राष्ट्रपति शासन किसी भी परिस्थिति में एक वर्ष से अधिक समय तक लागू नहीं हो सकता, परंतु यह अवधि तीन वर्ष तक बढ़ाई जा सकती है यदि चुनाव आयोग घोषणा करे कि परिस्थिति चुनाव योग्य नहीं है, तब ऐसा किया जा सकता है। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन के लागू हो जाने पर निम्न में से किन कृत्यों के अलावा राज्य प्रशासन के सभी कृत्य संघीय नियंत्रण में आ जाते हैं? ये होता है आपका न्यायिक न्यायिक। संसद द्वारा प्रस्ताव पारित होने पर किसी राज्य के राष्ट्रपति शासन एक बार में कितने समय के लिए लागू होता है? एक बार में छः माह के लिए लागू होगा। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन किस परिस्थिति में अधिकतम कितनी अवधि तक लागू किया जाएगा? तीन वर्ष के लिए। तीन वर्ष मैक्सिमम है, मतलब छः वर्ष, एक वर्ष से बढ़ाकर अगर आप मैक्सिमम तीन साल तक कर सकते हो। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा राष्ट्रपति शासन छः माह की अवधि को बढ़ाकर कितने माह तक किया जा सकता है? तो तीन वर्ष किया जा सकता है। तीन वर्ष को अगर महीना में कन्वर्ट कर दोगे तो यहाँ पे दिया नहीं, पहले देखो क्या होगा, पहले छः माह से होगा एक वर्ष, ठीक है ना, फिर एक वर्ष से तीन वर्ष, यानी पहले एक वर्ष तक आएंगे, मतलब बारह महीना तक आएंगे। प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था? प्रथम बार किया गया था बीस जून उन्नीस सौ इक्यावन में, बीस जून उन्नीस सौ इक्यावन। प्रथम बार राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लागू किया गया था? पंजाब में, पंजाब। ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही है। अब तक किस राज्य में सर्वाधिक लंबी अवधि तक राष्ट्रपति शासन लागू रहा है? जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर अभी जो लगा हुआ था। राष्ट्रपति शासन की सर्वाधिक बार घोषणा की गई है किसके टाइम में? सबसे अधिक बार राष्ट्रपति शासन लगा है तो इंदिरा गांधी का जब प्रथम टेन्योर चल रहा था उस टाइम में। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन की व्यवस्था का प्रयोग करते हुए राष्ट्रपति किन शक्तियों को अपने हाथों में ले सकता है? मतलब राष्ट्रपति के अंदर कौन कौन सी शक्ति आ जाती है? तो पहला आता है कार्यपालिका शक्ति, आता ही है ये, विधायी शक्ति और न्यायपालिका शक्ति तीनों आ जाता है। आंसर बन जाएगा डी। संविधान के किन अनुच्छेद के आधार पर राष्ट्रपति देश में वित्तीय आपात की घोषणा करता है? वित्तीय आपात की घोषणा करता है अनुच्छेद तीन सौ साठ। सबसे खतरनाक ये होता है तीन सौ साठ वाला, जो अभी तक भारत में नहीं लगा है। अब तक भारत में कितनी बार वित्तीय आपात की उद्घोषणा की गई है?
अभी तक नहीं किया। वित्तीय आपात का इकोनॉमिक्स जो है ना पूरी तरह से गड़बड़ा जाए, मीन्स इन्फ्लेशन बहुत बढ़ जाए, तो वो होता है वित्तीय आपात, अभी तक नहीं लगा है। निम्नलिखित देखो ये दिखने में तो लग रहा होगा कि चलो वित्तीय आपातकाल पैसा गड़बड़ा जाएगा तो क्या हो जाएगा, तो उसमें क्या होता है ना वायलेंस काफ़ी बढ़ जाता है। मतलब किसी को भी अगर पैसा नहीं है, खाने का दिक्कत हो रहा है तो क्या करेगा, मरे मारने के लिए तैयार हो जाएगा, तो वो सबसे हार्मफुल यही हो जाता है वित्तीय आपातकाल, तो ये अभी तक नहीं लगा है। निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी आपात स्थिति है जिसकी घोषणा अभी तक भारत में नहीं की गई है? तो वित्तीय आपात की घोषणा अभी तक नहीं की गई है। वित्तीय आपात स्थिति के दौरान राज्य विधानमंडल द्वारा पारित सभी वित्त विधेयक को निम्नलिखित में से किसके विचारार्थ आधारित रखा जाता है? ये रखा जाता है राष्ट्रपति के अंदर। ऑप्शन नंबर डी सही है। वित्तीय आपात के दौरान राष्ट्रपति राज्य के किस प्रकार के विधेयकों को स्वीकृति के लिए प्रस्तुत किए जाने के लिए बाध्य कर सकता है? तो ये बाध्य कर देगा वित्तीय विधेयक को। ऑप्शन नंबर डी सही है। अड़तालीसवां प्रश्न है, भारत के संविधान के अनुच्छेद 360 के अधीन वित्तीय आपात के संबंध में यहाँ पे विचार करना है। दो कथन दिए गए हैं, तो यहाँ पे ओनली एक कथन सही है, उसी को पढ़ते हैं। वित्तीय आपात की उद्घोषणा दो महीने की समाप्ति पर प्रवर्तन में नहीं रहेगा यदि वो अवधि की समाप्ति से पहले संसद के दोनों सदनों के संकल्प द्वारा उसका अनुमोदन नहीं किया कर दिया गया तो वो दो मास की समाप्ति पर वो परिवर्तित नहीं होगा। ओके, ऑप्शन नंबर यहाँ ओनली ए सही है। आगे प्रश्न है और दो या तीन प्रश्न है, उसको कंप्लीट, दो प्रश्न है। राज्य में आपातकाल के समय राज्य का शासन किसके हाथ में चला जाता है? राज्य का शासन होता है राष्ट्रपति के हाथ में, निम्न मतलब राज्यपाल के हाथ में होता है, पर दिया नहीं गया ऑप्शन में, या तो राष्ट्रपति देगा या राज्यपाल देगा, ठीक ना। तो सॉरी ये तो आपातकाल है, मैं राष्ट्रपति शासन सोच रहा था। वित्तीय आपातकाल भी यही लगाता है। निम्नलिखित में से कौन सी तारीख को भारत के राष्ट्रपति ने अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हुए उद्घोषणा द्वारा घोषणा की कि गंभीर आपात विद्यमान है जिसके कारण आंतरिक अशांति से भारत की सुरक्षा की गंभीरता को खतरा है? ये इंदिरा गांधी के टाइम में लगाया गया था, 26 जून 1975। ऑप्शन नंबर सी सही है। तो ये आपका उपात आपात उपबंध खत्म हो गया, मीन्स अभी तक मैं 33 कंप्लीट कर लिया। अब कुछ छोटे छोटे एक्सरसाइज है उसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। सेशन अच्छा लग रहा हो तो लाइक और शेयर जरूर कर दिया करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।